IPL 2024 के ट्रेड को लेके हम सभी को रेगुलर गाइस यहाँ पे अपडेट्स देखने को मिल रही है एंड जितने सारे अपडेट्स आ रही है वो सारे के सारे अपडेट्स सबसे पहले हमारी टेलीग्राम पे गाइस प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो पहले फटाफट आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप सभी को लिंक देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रेड से जुड़ी गाइस यहाँ पे काफी सारी अपडेट्स निकल कर आ रही है। तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं, तो वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। सो गाइस हम बात करते हैं सबसे पहले ट्रेड के बारे में, जो अपडेट्स यहाँ पे निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है गाइस यहाँ पे सीएसके की टीम की तरफ से। जी हाँ, सीएसके की टीम गाइस यहाँ कार्तिक त्यागी को गाइस यहाँ पे ट्रेड के जरिए अपनी टीम में इंक्लूड करना चाहते हैं एंड गाइस यहाँ पे सीएसके की टीम उसके साथ साथ यहाँ पे मुंबई इंडियंस एंड साथ में सनराइजर्स हैदराबाद के साथ भी गाइस यहाँ पे कॉन्टैक्ट में जुड़ी हुई है एंड उन टीमों के साथ भी यहाँ पे सीएसके की टीम यहाँ पे ट्रेड करना चाहती है। लेकिन कौन से खिलाड़ी को ट्रेड करना चाहती है सीएसके की टीम, इसके रिगार्डिंग अभी कोई गाइस यहाँ पे रिफिल नहीं हुआ है और ना ही गाइस यहाँ पे कोई नाम निकल कर आया है दोनों टीमों की तरफ से, ना ही मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से एंड ना ही सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ से। सिर्फ और सिर्फ ये अपडेट निकल कर आई है कि सीएसके की टीम यहाँ पे मुंबई इंडियंस एंड सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के साथ यहाँ पे कॉन्टैक्ट में जुड़ी हुई है। अब गाइस हम लोग बात करते हैं सीएसके की टीम के बारे में। तो सीएसके की टीम गाइस यहाँ पे कार्तिक त्यागी को ट्रेड के जरिए अपनी टीम में इंक्लूड करना चाहते हैं, ये अपडेट जो कि निकल कर आई है। बट गाइस ये ट्रेड होती है या नहीं, ये हम सभी को आने वाले टाइम में कुछ ही घंटों के अंदर या फिर कुछ ही दिनों के अंदर हम सभी को देखने को मिल जाएगा। अब गाइस हम बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। नेक्स्ट अपडेट गाइस यहाँ पे निकल कर आ रही है दिल्ली कैपिटल्स की टीम की तरफ से। तो कल गाइस यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने दो खिलाड़ियों को ट्रेड के लिए पूरी तरह से अवेलेबल किया है। एक है सरफराज खान एंड दूसरे हैं मनीष पांडे। एंड मैंने ये अपडेट आप सभी को पहले भी दिया था और मैंने आप सभी को पहले भी कहा था, मैंने सरफराज खान के बारे में नहीं कहा था, लेकिन मैंने मनीष पांडे के बारे में आपको जरूर कहा था कि मनीष पांडे को दिल्ली कैपिटल्स की टीम ट्रेड के लिए अवेलेबल जरूर करेगी एंड उन्होंने फाइनली ट्रेड के लिए अवेलेबल कर दिया है। यानी और जैसे कि मैंने आप सभी को ये भी कहा था कि यहाँ पे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ट्रेड कर सकती है मनीष पांडे को। तो गाइस अब क्या यहाँ पे मनीष पांडे को ट्रेड के लिए ट्रेड करने के लिए जाएगी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम, ये देखने वाली बात होने वाली है, क्योंकि RCB की टीम के नज़रिए से देखें तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस यहाँ पे एक इंडियन खिलाड़ी हैं एंड गाइस यहाँ पे मिडिल ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हैं, बैटिंग करते हैं, अच्छे खासे बैटिंग करते हैं। एंड अगर अभी की बात करें मनीष पांडे की परफॉर्मेंस की लास्ट फ्यू डे की, तो गाइस यहाँ पे उन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में कर्नाटक की तरफ से खेलते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस किया है एंड उनकी बैटिंग गाइस यहाँ पे हम सभी को काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ रही है। तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के पास एक ऑप्शन पूरी तरीके से ओपन हो चुका है कि आप दिल्ली कैपिटल्स के मनीष पांडे को ट्रेड के लिए जाएं और अपने टीम में इंक्लूड करें। अगर ऐसा RCB की टीम करती है तो मेरे अकॉर्डिंग बहुत अच्छा ऑप्शन रहेगा रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के लिए। तो गाइस ये अपडेट्स अभी तक की निकल कर आ रही है।
RCB के टीम की तरफ से कोई भी अपडेट आती है तो मैं आप सभी को आने वाले टाइम में बता दूंगा। एंड आप लोग हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिए एंड साथ में टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप सभी को लिंक देखने को मिल जाएगा। तो गाइस हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।